तो बत्र प्रकाश और अज आज आपके लेकर आया हूँ Intelligence Test Means Reasoning का Mock Test Guys, ये Mock Test आपके एक्जाम के लिए बहुत बढ़िया है, तो guys इसे अच्छे से अटेंड करने हैं और आपको देखना है कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं, out of 25 25 में से कितने Marks आप आ रहे हैं और guys उसके साथ-साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूँ एक Special Class जो कि कल 7 जनवरी को लगेगी दोपर 12 बजे से जिसमें हम GK की Class रखने वाले हैं Guys, GK की ये Class रखने का मतलब ये है कि ये एक Marathon Class होगी Guys, GK की Marathon जिसमें हम Overall मतलब Almost पूरे Topics कवर करेंगे GK के ठीक है न? तो guys सबको Attent करना है और इसका मैंने Thumbnail अपलोड भी कर दिया है जितना जादा आप Share कर सकते हूँ उतना जादा Share करू तो guys सब जुड़ जाईए फिर स्टार्ट करते है Class So Hello Issue, Hello Just Karan Hello Suman, Hello Prathmesh Hello Kashyab, Hello Rishab, Hello Aman Hello Kush, Hello Yuvraj, Hello Rashmi Hello Everyone Hello Arpita Hello Siddharth, Hello Kunal Hello Rani Ji Sir RMS का Result Suman पूछ रहे हो न? मैं देखकर बताऊंगा भी मैंने देखा नहीं आज चेक नहीं कराए ठीक है आधर्श तो guys फिर से एक बार खेह रहा हूँ कल दोपहर 12 बजे सब को जुड़ना है GK की Class होगी सारी topics उसमें cover करे जाएंगे Hello Umesh तो चलिए guys स्टार्ट करते हैं यह रहा आज का first question देखे अच्छ अच्छ ठीक है सुमन मैं I think देखो आया नहीं है बेटर रिजल्ट अभी सुमन आ गया होता ना तो पता चल जाता है अभी नहीं आया है और आज मैं चेक कर लूँगा और एक post डाल दूँगा तो आपको पता चल जाएगा जिन बच्चों ने इसका अंसर दिया है D उनका बिलकुल राइट है तो D is the right answer देख लो ऐसे question आ रहे है guys exam में यह बहुत important है तो आपने देखा दो dice आपको given है आपसे पूछ रहा है कि identify the number at the bottom bottom में number क्या होगा जब top 5 होगा आपको करना क्या है आपको देखना है कि दोनो dice में जो digit common है वो कौन सा है आपने देखा 3 यहाँ भी common है 3 यहाँ भी common है clockwise लिखो 3 से start करो लिखना और clockwise लिख दो तो जब clockwise digits को लिखोगे तो 3, 5, 6 आएगा और जब इससे लिखोगे 3 से clockwise तो 3, 4, 2 आएगा guys 5 का opposite 4 हो जाएगा 6 का opposite 2 हो जाएगा तो हमसे पूछा गया है 5 का opposite टॉप और बॉटम का relation opposite से ही होता है तो 5 का opposite 4 हो जाएगा ठीक अब और 6 का opposite 2 अब जो डिजट इसमें नहीं है वो डिजट 1 है तो ये दो 3 आपको दिख रहे हैं दोनों में common इसका opposite 1 हो जाएगा तो मैंने इसका छोटा से concept भी आपको समझा दिया है guys question number 2 यहाँ पिर है hello अविराज hello कहानियों की दुनिया sir मैं English कैसे आद करूँ मुझे समझ नहीं आ रहे कि कहां क्या लिखना है अविराज देखो exam में जब एक दो दिन बचते हैं ना तो थोड़ा सा tension होती है तो कई बार हम जो चीज़े आती हैं ना उसे भी नहीं कर पाते नर्वसनेस के कारण तो सबसे पहले आपको अपने आपको समहालना है ठीक है सबसे important बात and अभी revise वगरा करो English में जैसे one word substitution revise करो idioms and phrases revise करो है ना क्योंकि हमें थोड़ा सा problem इन ही में जाती है जब यह नए नए आते हैं so guys question number two की बात करें तो question number two में जो ठीक है हशीब बेटा तो question number two की बात करें तो right answer जो है वो क्या है आपका 14 है guys hello author इसमें total कितने triangles है 14 triangles है तो देख लेते हैं जल्दी से किस तरीके से देखें triangle तीन साइट से मिलकर बना होता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ कोई मिस्तों नहीं करा मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ ट्राइंगल अभी हो गए इसमें ठीक है आठ ट्राइंगल आपके इसमें हो गए हैं 1,2,3,4,5,6,7,8 ये total 8 triangles हो गए आपके फिर उस 8 के बाद हम देखेंगे और कौन से बनेंगे तो ये 8 अभी है लिख लेंगे हम ठीक 8 हो गए फिर उसके बाद आपने देखा ये आपका 9 हो गया ठीक है ये आपका 9 हो गया उसी तरीके से ये आपका 10 हो गया ये दो और हो गए आपके 8 और 2 10 हो गए फिर जब ये 8 और 2 10 हो गए तो उसके बाद हम देखेंगे और कहा बन रहा है ये आपका 11 हो गया ये आपका मतलब ये 2 और हो गए तो 8, 2, 10, 2, 12 हो गया फिर उसके बाद आपका ये 13 हो गया और ये आपका 14 हो गया टोटल कितने हो गए गाइस टोटल 14 ट्राइंगल्स आपके हो गए हैं जिन बच्चों ने session को like कर दिया है उन्हें बहुत बड़ा सा thanks जिन बच्चों ने नहीं किया है वो जल्दी से कर दें चलो अगले question में आ जाओ ये रहा हेलो अथर्फ हाँ ठीक है प्रत्मेश बिल्कुल ठीक कहा आपने ठीक है बिल्कुल राइट सर माथ की class देखो बिटा माथ की class अब टाइम नहीं रहा मैथ की class करने का कुछ मौक टेस्ट कराए हैं अगर आपने उनको अटेंड ना करा हो तो उनको अटेंड कर लो ठीक है बहुत अच्छे मौक टेस्ट कराए हैं मैंने कल जीके की class है ओके एंड हलो अनिरुद हलो प्रतीक हलो जीत चलो हलो दव्यानशी तो question number 3 की बात करें तो question number 3 का जो right answer है guys वो क्या हो जाएगा आपका question number 3 का जो right answer है guys वो क्या हो जाएगा आपका c हो जाएगा 54 देख लेते हैं किस तरीके से यहाँ पर हो क्या राए इसका square करो और ये जोड़ दो ये आ जाएगा इसका square करो ये जोड़ दो ये आ जाएगा इसका square करो ये जोड़ दो 54 आ जाएगा sir ये किस चार्टर से है question number 3 बेटा ये इसके लिए जो चार्टर का नाम होता है topic का name वो missing character के नाम से ही होता है ठीक है विदान्त ठीक है square square plus desert ये आएगा question number 4 में आ जाओ first number square और plus करना है second number बिलकुल right चलो question number 4 बताओ गया होगा अगर हम question number 4 की बात करें guys तो 4 का जो right answer है वो क्या हो जाएगा आपका d हो जाएगा देखें यहां पर क्या हो रहा है एक में हमें logic समझना है तो चीजे clear हो जाएगी अगर हम 13 का multiply 4 से करें तो कितना आएगा 52 आएगा 4 का multiply 3 से करें तो कितना आएगा 12 आएगा उसको जोडोगे 64 आएगा और यह 64 किसका square है इस बीच वाले नंबर का square है वहीं यहां पर apply होगा 13 वन्जा 13 4 थ्रीजा 12 जब इसको आपने जोड़ा 25 आया यह किसका square है यह 5 का square है guys 5 का square है ठिक तो 5 का square आपका 25 हो जाएगा guys चलो आगे बढ़ते हैं question number 5 में आते हैं guys एक से जादा pattern भी लग जाता है तो किसी का कोई और pattern बैठा होगा तो भी चलेगा guys okay ठीक है प्रत्मेश ठीक है बेटा question number 5 फ्रेम करिए इसके बाद समझाता हूँ बेटा ठीक है चलो जब तक इसको answer कर दो question number 5 को okay guys so question number 5 की बात करें तो right answer जो है guys भी अज़े आपर जांगे उनका वो क्या होगा आपका C हो जाएगा that means E is the right answer देखते हैं किस तरीके से 5 boys A, B, C, D, E are sitting in a row एक line पर बैठे हैं जब हमें पता ना हो कि वो किदर देख रहे हैं तो हमेशा हम यह मानते हैं कि वो north में देख रहे होंगे A is to the right of B मतलब B के right में कौन है B उपर देख रहा है B के right में कौन है A है फिर लिखा है and E is to the left of B E is to the left of B मतलब B के left में E है तो B अगर यहां है उसका left इधर हो जाएगा E हो गया guys but to the right of C but के बाद जो भी लिखा होगा to the right of C मतलब C के right में कौन है तो but दूर के लिए होता है जब यहां रखोगे तो E right में यहां आएगा last point है A is to the left of D D के left में A है जब D को यहां रखोगे तो उसके left में A आएगा उच क्या रहा है who is second from the left in इधर साइड से यह left portion है आपका left portion से second number पे E बैठा है चलिए question number 4 एक बच्चे ने कहा I didn't understand देखो बिटा उसमें करा क्या है हमने इस 13 का multiply 4 में करा 52 आया इस 4 का multiply 3 में करा 12 आया दोनों को जोड दिया 64 आया और यह किसका square है 8 का square है यही pattern यहां पर भी लगाया है हमने question number 6 यह रहा guys सैनिक स्कूल का जो cut off है इतना लेकर चलो guys कि अगर चाहते हो कि परिशानी ना हो एकदम secure रहे तो 300 में आपको 250 प्लस कोशिश करनी है score करने की guys आप लोगों का परसो ही exam है तो last time पर क्या करना चाहिए maths के पूरे formula अच्छे सा revise करिए आप सब और GK revise करिए जितना कर सकते हैं है ना अब last days में revision नहीं चलता है और घबराईये बिलकुल भी मत सब अच्छा होगा question number 6 की बात करें guys तो 6 का जो right answer है वो हो जाएगा C right है guys 6 का C is the right answer 50 meter देख लेते किस तरीके से in an open ground राकेश walks 20 meters towards north आपको पता है north उपर होता है south इदर east इदर west इदर राकेश 20 meter north की ओर जाता है okay turns left अब जब यह उपर जा रहे है तो left इसका किदर होगा इदर होगा goes 40 meter और फिर वो कितना जाता है 40 meter जाता है he turns to his left फिर left मुड़ता है again to walk 50 meter अब 50 meter गया guys 50 meter ठीक उच रहे how far is he from starting point ये तो यहां से ये इसकी दूरी बतानी है आपको यहां पर बलकुल right pythagoras use हो रहा है देखो ये इस तरीके से आप कर सकते हो अगर यहां से यहां की दूरी 40 है तो यहां से यहां की भी 40 हो जाएगी 40 पता है आपको अगर ये पूरा आपको 50 दिया है और इतना 20 दिया है इतना 20 है और ये पूरा 50 है तो ये जो बच रहा है ये कितना होगा ये 30 होगा तो आप इतना portion उठा लो इतना portion अगर उठा कर यहां रखोगे तो आपको दिखेगा कि यहां तो triangle बन रहा है यह 40 है यह 30 है और आपको क्या निकालना है यह निकालना है यह Hypotenius होता है तो Hypotenius निकालने का तरीका क्या होता है H square equal B square plus P square B square कितना है 40 का square P कितना है 30 का square 1600 plus 900 आपका answer आया H square equal 2500 अगर root इधर आ जाएगा तो h की value 50 आ जाएगी गाईज, देखो जिसे अभी यह नहीं समझ में आया हो अगर h square आपका 2500 है यह square हटेगा तो सामने root आएगा और इसका square root क्या होता है 50 meter होता है ठीक है गाईज तो इस तरीके से c answer right है Hello शिवान्ष No issue, कुछ mistake कर रहे हो अब देख लो क्या है है ना, चलो आगे बढ़ते है question number 7 में चलिए यह blood relations में question आ गया है तो direction वाले में questions में ध्यान रखना पाईथा गुरस ज़्यादा तर आ जाता है I understand देवान्षू चलो ठीक है बबान, relax कोई बात नहीं बटा, कोई बात नहीं question number 7 देखे, क्या होगा so question number 7 okay कुछ बच्चों के answer D है या फिर वो out of option है देख लेते हैं, हो सकता है कुछ गड़बड़ी हो इसमें मेरे पास जो answer frame है, उसमें B लिखा हुआ है हम देख लेते हैं ठीक P is the mother of K P जो है, वो mother है किसकी, K की okay K is the sister of D K जो है, वो sister है किसकी, D की D is the father of J D जो है, वो father है, J के आपको बताना है, how is P related to J ये जो P है, ये J के क्या लगे तो देखो न, पापा, बुआ, ठीक है न तो पापा की मम्मी, ग्रेंड मदर ही तो लगेंगी गाईज क्या कर रहे हो आप लोग, ग्रेंड मदर is the right answer no, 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 रिशब देखो बेटा कुछ तो गलबड़ी करी है, आपने hello श्री गौरी, कुछ तो गलबड़ी की है बाकी बच्चों ने, इसको देखो ठीक से, ग्रेंड मदर राइट है, चलो आगे बढ़ते हैं अगले कॉशन में, कॉशन नमबर एट ये रहा सर एक और बार हाँ, बोलो रिशब एक और बार, क्या बेटा so, कॉशन नमबर एट कॉशन नमबर एट का जो राइट आंसर सा समझाए, ठीक है, रिशब इसके बाद समझा दूँगा, don't worry एट का जो राइट आंसर है, वो क्या है, आपका डी है जिन बच्चों ने डॉटर आंसर दिया है देखिए किस तरीके से introducing आसा to guest तो आशा को guest से, महमानों से introduce करते हैं वक्त भासकर ने कहा, कहने वाला जो है वो भासकर है भासकर said, हर father, मतलब आशा के जो father है is the only son of my father तो मेरे father के एक लौते बेटे जो हैं तो देखो, मेरे father के एक लौते बेटे जो हैं, वो उसके क्या है, father है मतलब आशा यहां आ जाएगी देखो, guys solve हो गया है question भासकर ने कहा, कि हर father मतलब आशा के जो पिता है वो एक लौते बेटे हैं मेरे पिता के तो भासकर के पिता के लौते बेटे वो खुद और यह जो हैं, वो आशा के पिता है पूछ रहा है, जो आशा है वो भासकर की, क्या लगी तो daughter ही लगी, guys ठिक, बेलकुल right, only son is भासकर, okay question number seven समझ जहा देता हो, रिशब आपको P is the mother of K तो P जो mother है K की, तो P और K इस तरीके से लिखा, K is the sister of D, तो K sister है, D की, यह लिखा फिर D is the father of J D father है, J का तो कोई father उपर और जो भी daughter या son नीचे पूछ रहें, जो P है, वो J का क्या लगा, तो पापा बुआ, उनकी मम्मी भाई, बुआ की मम्मी या पापा की मम्मी सेम होंगी न, तो पापा की मम्मी, ग्रेंड मदर ही तो होंगी चलो question number 9 में आ जाते हैं यह रहा, hello Kevin okay, सैनिक स्कुल में कितने questions होते हैं, okay 50 questions math के होते हैं बाकी 25, 25 other 3 sections के होते हैं intelligence test के भी English के भी और GKK भी, चलिए okay, that's good आपका नाम क्या है सैनिक स्कुल study, as you said I have my channel with two video question number 9 question number 9 question number 9 की बात करें गाईज, तो guys, जो right answer है, इसका वो B हो जाएगा, ठीक क्यूंकि जब इसको arrange करोगे तो ये word बनेगा, peacock उच रहे, last letter what is the last letter of the word तो last letter K है, बिल्कुल ठीक ठीक है हशी, बेटा, okay question number 10 ये रहा sir minimum total sir minus total 125 युवराज, तुम क्या कह रहे हो, मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, sir minus total 125, ठीक से mention करो जो जानना चाते हो, ठीक है, हशीब, सुमन, आपकी ये date of birth जो है, आप RIMC, जब बेटा, आप 7th में पढ़ रहे हो, ठीक है, और जब आपका 7th complete हो गया हो, है ना, तब आप दे सकते हो, RIMC का exam, ओके, चले, question number 10 का answer बताईए, गाईज, चलो, सुमन, उसकी eligibility criteria भी याद नहीं है, बेटा, ठीक है, ना, एक साल में दो बार दिया जा सकता है, maximum, और जब आप 7th में पढ़ रहे हो, या 7th complete हो गया हो, तब, ठीक, चलो, Hello दुर्गेश, so question number 10 की बात करें गाईज, तो question number 10 का जो right answer है, वो क्या है, आपका A है, question कह रहा है, कि किसी भी दो sign को interchange करो, interchange का मतलब यह है, divide की जगा, into, into की जगा, divide इस तरीके से, तो हमने जब कह दिया आपसे, कि, divide और into है, तो इसको change करते हैं, तो divide और into देखो, इधर पर into लगा देंगे, और जहाँ into है, वहाँ divide लगा देंगे, तो अब नई equation बनाओ, 4 divided by 2, plus 6 into 2, minus 12, equal to, इधर को solve करने में 2 आ गया, मतलब हमारा right है, भाई ये solve करा 2 आया, इसको solve करा 12 आया, फिर ये minus 12 है, फिर ये आपका 12 में से 12 कट गया, आगे आपका 2 equal to, हाँ, question 125 और marks 300, बिल्कुल right, हाँ, total question 125, चलो, आगे बढ़ते हैं, question number 11 में आ जाईए guys, हाँ, योवराज, total 125 question, छोड़ो अभी RIMC, अभी परसो एक्जान है, सैनी की स्कूल का इधर ध्यान दो है न, हाँ, चलो, question number 11 करिए guys, हम 25 question है देवांशू, है न, हाँ, so, question number 11 की बात करें guys, तो, I got answers from कश्यव, इश्यू, अनिरुद, अविराज, रिशब, अनन्त, ववान, दुर्गेश, श्रीगौरी, ववान, सिधार्थ, अमन, अथर्व, श्रीगौरी, दिव्यान्शी, श्रेस्ट, चलो guys, 11 का right answer क्या है, आपका C है, बहुत अच्छी बात है, सबसे मुझे लगता है, right answer मिला है, प्रत्मेश, ठीक है, आप से भी मिल गया, एहमद इस टॉलर देन सलीम, एहमद जो है, वो बड़ा है, सलीम से, फिर लिखा है, सलीम इस नॉट एज टॉल एज एहमद, सलीम जो है, ठीक है ना, एहमद के बारे में तो पैसे ही बता दिया है, सलीम एहमद जितना लंबा नहीं है, वो तो सही बात है, यहाँ पर पता है, बट टॉलर दन अकबर, अकबर से लंबा कौन है, सलीम है, इधर आपका अकबर आ जाएगा, और यह आपका एहमद है यहाँ पर, ठीक ध्यान रखिएगा, एसे दो लोंग हो गए है, सोहन टू, इस नौट एज टॉल एस सलीम, सोहन जो है, वो सलीम जितना लंबा नहीं है, मतलब सलीम से छोटा है आपका सोहन, सलीम से, छोटा है आपका सोहन, फिर कह रहा है, यहाँ बिट नहीं बट होगा, बट टॉलर देन अकबर, तो अकबर से बड़ा कौन है, सोहन है, अकबर से बड़ा कौन है, सोहन है, अब जब आप इसका फिगर बनाओगे, तो आप देखोगे, कूछ कहारा है, who is the tallest, अरे सबसे tallest तो एहमद ही है guys, वो तो clear ही है क्योंकि Salim, Sohan, Akbar Salim यह है, Sohan यहीं बीच में आएगा, अकबर यहां आएगा इसका मतलब यह है, कि guys एहमद is the right answer चलो, एहमद is the tallest and अकबर is the smallest right है issue, चलो question number 12 में आजाओ make a video on answer की 8-1 हाँ guys, और 8 तारीक को जो आपका exam होगा ना, तो उसकी answer की जो है, with solution ठीक है ना, मैं कराओंगा don't worry, ओके चलो, question number 12 करिए अनन्द बेटा देखो, honestly आपको बताओ, अब हिंदी का mock test मैं नहीं कराओंगा तो better है कि आप कहीं से arrange कर लेना उसको, है ना क्योंकि आज मैंने ये करा दी है करा दी है intelligence का, कल GK का है, marathon class और पर सो exam ही है आपका श्रीगवरी 25 questions है बेटा so question number 12 guys so guys, इसका right answer जो है मुझे सुमन, इशू, दैन, प्रतीक, अमन, योगराच, ववान, कैविन, अनन्त, अनिरुद, D right answer है guys and, सिद्धार्त सेंग, sir मैंने language mode, हिंदी चूस करा है sir मेरा exam में English subject आएगा की हिंदी subject हिंदी चूस करा है, तो हिंदी आएगा ना बेटा, ओके, चलो question number 12 की बात करेगा, इस तो right answer D है, as I said question क्या कह रहा है, देखो, 37 boys are standing in a row, facing the school building, okay, Ashwani is 15th from the left end, total 37 बच्चे हैं, 15th from the left end, इधर side से, जो 15th position में हैं, वो कौन है आपका Ashwini है, Ashwini है, इसका मतलब समझ रहे हो, total 37 बच्चे, okay, अगर ये Ashwani इधर से 15th है, मतलब इधर total कितने बच्चे हैं, 14 है, अगर 37 में से 15 minus करें, तो जो आपका निकलेगा 22, इधर total कितने बच्चे हैं, 22 बच्चे हैं, ठिक, इतनी details हमें पता चल गई, आगे कह रहा है, if he is shifted 6 places to the right, अगर Ashwini 6 places इधर जाता है, समझना, इधर से वो 15th position में हैं, 6 place आगे जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, count करो इधर से, 15 तो already था, 16, 17, 18, 19, 20, 21, वो left side से 21 position पर आ चुका है, पूछा जा रहा है, उसकी position इधर से कितनी होगी, ठिक, उसकी position इधर से कितनी होगी, total 37 बच्चे हैं, 37 में से 21 माइनस करो, तो answer आएगा आपका कितना, 16, इसका मतलब इधर अब कितने बच्चे बच्चे, 16 बच्चे बच्चे हैं, भाई इधर से इसकी position बतानी है, तो plus one करना होगा, तो answer आजाएगा आपका 17, ठीक है गाइस, तो थोड़ा सा इसको ध्यान से आपको करना होगा, ध्यान लगा कर, फोकस करके, अम बिटा जो साइनिक स्कूल का एक्जाम का जो लेवल होगा ना दिखना moderate होगा, average, ना जादा easy होगा, ना जादा tough होगा, ऐसा मुझे लगता है, वबान वो पूछ रहा है कि आपको क्या लगता है, जो मुझे लगता है मैंने बता दिया, खूशन नमबर 13 ये रहा, ओके ठीक है कुश, कॉशन एंसी, ओके बच्चन नमबर 13 देखता हूँ, in a row of letters, a letter is 5th from left end, and 12th from the right end, how many letters are there in a row, देखते हैं, 13 के लिए तो कोई figure है नहीं है, देखो, in a row of letters, a letter is 5th from left end, and 12th, अरे गाइस, simple question है ये तो, simple है, ठीक है, देखो, question नमबर 13 की बात करें, guys, right answer जो है, वो B है, देखो, in a row of letters, a letter is 5th from left end, इधर से वो क्या है, 5th है, और यहीं letter इधर से क्या है, 12th है, दोनों ही बार, इसी की position बताई गई है, तो 5 और 12 को जोड़ा, 17 आया, लेकिन इसको दो बार count करा है न, minus 1 करना पड़ेगा, 16 आ गया, चलो, question number 14 देखते हैं, guys, यह रहा, देखी, question number 14 में क्या करना है, तब तो गलत हो जाएगा, अथर भेना, minus 1 करना है, ओके, guys, question number 14, आपको इन words को dictionary के हिसाब से सेट करना है, पहले कौन सा word आएगा, फिर कौन सा आएगा, तो alphabetical order set करना है, good afternoon, साथविक, question number 14 की बात करें, तो 14 का right answer जो है, वो आपका क्या है, B है, guys, ठीक है, 5, 4, 1, 3, 2, सबसे पहले आपका direct आएगा, देन आपका divest आएगा, फिर उसके बाद आपका divide आएगा, उसके बाद आपका divine आएगा, फिर उसके बाद division आएगा, जो letters common हो, उनको हटाओ, उसके बाद जो letter पहले आए, वो word पहले आएगा, जो बाद में आए, वो बाद में आएगा, हाँ इसमें थोड़ा परिशानी हो सकती है उन बच्चों को जिने मीनिंग ना पता हो ट्वाइलाइट, डॉन, नून, नाइट है ना ओके कुछ ठीक है, देखते हैं, सो गाइस देखिए, यहाँ पर जो राइट आंसर है, फिफ्टीन का वो क्या हो जाएगा, आपका बी हो जाएगा, देखिए, सबसे पहले आपका टू, डॉन आएगा, उसके बाद आपका नून आएगा, अब आपको एक ठी समझ में आई हैं, फर्स नंबर पर आपका डॉन है, फिर आपका ट्वाइलाइट है, और फिर आपका क्या है, नाइट है, देखो, आपको इसका मतलब आपका दोपहर हो गया, ठीक, इसका मतलब आपका रात हो गया, डॉन मतलब जो है न, जब सूरज निकलता है न, सवेरा, एकदम वो आपका ये है शाम या सांज कह सकते हो और ये सुबह, सुबह का वक्त होता है चलो आगे बढ़ते हैं, question number 16 ये रहा गाईज ठीक है बबान, ठीक mention किया है सांज, right question number 16 का answer बताईए क्या होगा hello sinchu ठीक है देवांशू after this so question number 16 की बात करें गाईज right answer जो है वो दव्यांशी, अनन्त, अमन then श्रीगौरी, रतीक, ववान, अनिरुद b right है गाईज, देखिए इसमें क्या हो रहा है a की place value 1 होती है, single digit था a की 1 होती है, c की आपकी 3 होती है e की 5 होती है, जोड़ो इन सबको 9 आएगा उच्छे तरीके से a की 1 होती है, r की 18 होती है और t की आपकी क्या होती है, 20 होती है जोड़ो इन सबको 39 आएगा गाईज पिछला वाला समझाना है, देख लो बेटा ये जो sequence है, dawn जो है सुबह का time है, ठीक है जिस वक्त सूरज निकल रहा होता है उस वक्त को dawn कहते हैं फिर आपका दोपहर आता है, फिर आपकी शाम, सांज, फिर आपका रात ये sequence है, देवानशू question number 17 करिए गाईज हाँ, में भी repeated हो सकता है so guys, question number 17 की बात अगर हम कर लें, तो 17 का जो right answer है वो मुझे मिला है अनन्त, दव्यानशी प्रतमेश अमन प्रतीक अंकुर मौर एंजिन बच्चों ने D दिया है, लाइक क्यावेन रश्री गौरी देखो इसमें क्या हो रहा है पाटन समझो S का opposite H होता है, opposite values A का Z, M का N तो L का क्या होता है L का opposite O, O का L V का E, E का V opposite values है guys question number 18 में आ जाएए हाँ, बिल्कुल राइट दिया जाएँ, ट्रिक बढ़िया है वो भी H और S opposite है, हने सिंग L और O, love है न, E और V, even ऐसे आप tricks से लर्ण करके भी बढ़िया याद रख सकते हो तो अथर्व, revise करो बेटा, अगर भूल गए हो opposites तो so question number 18 की बात करें गाइस, तो I got answers of 18 from कुष, अनिरुद, रिशब, सुमन, दव्यान्शी, अविराज, अमन, कश्यब, श्रीगौरी, चले, तो जिन बच्चों ने B दिया है, उनका right है, 18 का B है, answer मेरे पास mention, देख लेते हैं, देखो D, पहला-पहला letter देखो सबका, ठीक, D के बाद E छोड़ा F आया, G छोड़ा H आया, I छोड़ा J आया, K छोड़ा L आएगा, second letters देखो, second letters में उल्टा हो रहा है, H, I, J, K, सब में minus 1 किया हुआ है, तो H के पहले क्या आएगा, G आएगा, third letter देखो, S के बाद T छोड़ा U आया, V छोड़ा W आया, X छोड़ा Y आया, minus करना है, लेकिन एक letter का gap, तो जब Q लोगे, तो Q के बाद R छोड़ कर S आजाएगा, तो L, G, Q is the right answer, guys, question number 19 ये रहा, हाँ, बिल्कुल रैट विवान कोई जरूरत नहीं थी, बट मैंने mention कर दिया, question number 19 बताएगा, So, question number 19 की बात करें, तो right answer दिव्यानशी का है, then Hashib, then Aman, then Shri Gauri Avirach, Vavon, be a right है, guys, और guys, answer अच्छा, ठीक है, कुछ बच्चों ने mention कर दिया, 191 answer होगा, ठीक है, देखो, भाई, इसका difference क्या है, अरे difference नहीं जाने, तो भी कामबड़ चल जाएगा, देखो, into 2, plus 1, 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 तो into 2 करोगे, और फिर plus 1 करोगे, तो 191 आ जाएगा, ठीक है, guys, difference भी कर सकते हो, सब में difference डबल हो रहा होगा, या फिर into 2, plus 1 कर सकते हो, ठीक, अथर, जल्दी दो, तो आपकार भी नाम लूँगा है, न, question number 20 ये रहा, guys, So, question number 20, guys, देखें, क्या होगा? So, question number 20, guys, देखें, क्या होगा? So, जिन बच्चों ने answer, इसका D दिया है, guys, उनका right है, देखें, यहाँ पर क्या हो रहा है, जब आप Q और O को बैठा होगे, K के बाद L छोड़ा M, फिर N छोड़ा O, P छोड़ा Q, R छोड़ा S, T छोड़ा U, B छोड़ा W, X छोड़ा Y, है न, इस तरीके से होगा है, 21, Hello, Mahi, So, question number 21, guys, right answer, जो है, Kashyab Anirudh Rishabh, Network चला गया, guys, उस phone का, चलो कोई नहीं, question number 21 की बात करें, 21 का जो right answer है, guys, वो B बिल्कुल ठीक है, देखें, 24 में 4 माइनस करो 20 आएगा, फिर 4 माइनस करो 16 आएगा, फिर 4 माइनस करो 12 आएगा, इसमें double series थी, 35 में 4 माइनस करो 31 आएगा, 4 माइनस करो 27 आएगा, आगे का पूछ लेता थो 23, बट पूछा नहीं गया है, तो 12 is the answer, question number 22 यह रहा, इनमें odd one out बताना है, क्या होगा, ठीक है विबान, वो भी ठीक है, plus 11 माइनस 15, वो भी follow हो रहा है, ठीक है सिंचू, I will explain 20 number question after this, question number 22 की बात करें गाईज, तो question number 22 का जो right answer है, वो क्या हो जाएगा, आपका B हो जाएगा, A, I, O, यह सब आपके क्या है, wobbles हैं, लेकिन यह wobbles नहीं हैं आपका, ठीक, question number 20 देख लो, question number 20 में क्या है, reverse ABCD चल रही है, K के बाद L आता है, फिर M आता है, M के बाद N आता है, फिर O आता है, फिर P आता है, Q आता है, R आता है, S आता है, T आता है, U आता है, एक एक लेटर छोड़ना है और इधर उल्टा देखना है, चलो, question number 23 ये रहा, guys इसमें भी odd 1 आउट ही है, odd 1 आउट, except the all are available, बिल्कुल right, ठीक है अविराच, बवान बस 25 questions तक, हशीब, चलो, इसके बाद करता हूँ, question number 23 की बात करें, guys, तो right answer जो है, वो आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, इसका difference जो है, वो 24 है, guys, बाकी सबका difference 13, 13, 13 है, इसलिए right answer आपका ए हो जाएगा, odd 1 out, okay, question number 21 देख लो, इसमें double series चल रही है, okay, 24 में 4 कम करा 20 आया, फिर 20 में 4 कम करा 16 आया, 16 में 4 कम करोंगे, 12 आयेगा, एक एक नमबर छोड़ कर, ठीक है, चलो, question number 24 यह रहा, इसमें भी odd 1 out है, guys, ठीक है, और भी कुछ follow हो सकता है, issue, okay, चलो, question number 24 का answer बताएगा, अरे, question, रहने दो, यह सब मत करो, question number 24 की बात करें, guys, तो 24 का जो right answer है, guys, वो यहाँ पर हो जाएगा, आपका a option हो जाएगा, guys, देखें क्यूँ, 19 प्राइम नमबर है, 131 प्राइम नमबर है, 61 प्राइम नमबर है, 57 जो है, वो प्राइम नमबर नहीं है, वो divisible है, 3 से ही, है ना, 24 का a हो जाएगा, हेलो सभिता कुमारी, ठीक, तो guys, ठीक है अथर्फ, that's good, question number 25, guys, आज का last question, बताए इसका answer क्या होगा, so guys, question number 25 की बात करें, तो question number 25 का जो right answer है, वो C है, और मुझे सब से C मिल रहा है, चलो, तो आपने देखा, ये minimum है, इसको reverse में लिखा गया है, ठीक, ये maximum है, इसको reverse देखोगे, तो maxi, mum, maximum हो जाएगा, ठीक है guys, तो ये आपके 25 हो गया है, score mention करिए, ज़रा 25 में से कितने score किसके किसके हैं, अरे, उल्टा लिखा गया है Kevin, इस minimum को ऐसे लिखोगे, तो ये आपको दिख रहा है, मतलब, ये जो इसको उल्टा कह रहा हूँ ना, इसका उल्टा करके, ऐसे लिखो तो ये आएगा, ठीक से observe करो, तो ठीक है guys, hello wamsi, hello wanshika, तो ठीक है guys, आप लोगों के marks बढ़िया हैं, 22, 23rd, मतलब, तो जो गलत हुए हैं, को देख लो, 23 plus, 22 plus, ठीक है guys, लेकिन जो mistake हुई है, वो exam में ना हो, ये जरूर ध्यान देना है, ठीक है, कल की class थोड़ा लंबी चलेगी guys, ठीक है, explain question number 24, ठीक है, सिंचु देख लो, question number 24, question number 24, जो है guys, 19, 131, 61, ये सब prime number हैं, किसी की table में नहीं आते, लेकिन 57 जो है, वो 3 की table में आता है, 19 की table में आता है, इसलिए ये आपका क्या है, odd one out है, okay, कर दिया सिंचु, explain, question number 20, sir, कल की class कब तक चलेगी, अप्लॉक्स, 2-3 घंटे, 3-4 घंटे भी चल सकती हैं, नहीं कह सकते, exact sir, कम से कम कित्ते, कित्ते टाइम तक चलेगी, कल की class, एप्रॉक्स, मिनिमम, 2-3 घंटे, कम से कम बता रहा हूँ, ठीक, चलो, question number 3, question number 3, question number 3, देखना है, देख लो, question number 3 में क्या हुआ है, इसका square करो, और इसको जोड़ दो, ये आएगा, इसका square करो, 49, फिर ये जोड़ दो, 54 आ जाएगा, ठीक है, हाँ, admit card आ चुका है, चलो, ठीक है, धर, सर, कितने questions होंगे, अम कल questions नहीं कराऊंगा, कल GK कराऊंगा, topic wise कराऊंगा, ठीक है, questions नहीं कराऊंगा, कल GK topic wise पढ़ेंगे, ठीक है, तो guys, कल अगर कोई travel कर रहा होगा, तो भी class content करना है, क्योंकि सर्फ आपको देखना है, ठीक है, calculate नहीं करना होगा, सर्फ देखना है, learn करना है, ओके, और guys, कल की class important है, आप सब के लिए, so please join करिएगा, so bye bye guys, bye bye everyone, take care, bye everyone,